हलो फ्रेंड्स आज मैं आपको यू डिक्शनरी आप के एक और फीचर के बारे में बताऊंगी जिसे आप बोल कर भी अपने सेंटेंस को हिंदी या इंग्लिश में कनवर्ट कर सकते हैं इसके लिए आपको Conversion टैब पर क्लिक करना है उसके बाद एंग्लिश टैब पर क्लिक करें बहरत की राज्दानी क्या है देखे फ्रेंड्स इसने इस सेंटेंस को हिंदी में कनवर्ट कर दिया चलिए अब हम हिंदी में कुछ conversation करते हैं उसके लिए Hindi tab पर click करें दिल्ली भारत की राजधानी है देखिए friends इसने इस sentence को English में convert कर दिया है है न कमाल का feature friends इसे download करने के लिए description में link available है वहाँ जाईए और जल्दी से download करें Thank you friends एक समय की बात है एक गाउं में बहुत बड़ा पुराना बड़ा सा घर था पूरे गाउं में वे घर भूद्या खंधर के नाम से जाना जाता था कोई भी गाउं वाला उसके आगे से निकलने में बहुत डरता था आधी रात होते ही उस घर से डरावनी डरावनी आवाजे आने लगती थी एक दिन रमेश नाम का लड़का शहर से अपनी भाई के घर गाउं आता है रमेश वहां से गुजर रहा होता है अरे रमेश कहां जा रहा है जरा बात तो सुन मैं इतने बड़े घर में अकेली रहती हूं तुम आजाओ हम मिलकर रहेंगे बहुत मजा आएगा अरे नहीं ये तो चुड़ेल है ये यहां कैसे आ गई भागो रहे भागो हाई मबी बचा लो अरे रुक जाता कहां है मैं बहुत दिन से भूकी हूं अरे मर गया अरे अरे मर गया बचाओ कोई तो बचाओ फिर वो जल्दी जल्दी अपने भाई के घर की ओर भाग जाता है अरे भाई दर्वाजा खोलो महेश भाई दर्वाजा खोलो जल्दी अरे भाई कौन है इतनी रात को जो दर्वाजा पीट रहा है जाओ कविता जरूर तुम्हारा भाई होगा वो ही बेश में आ जाता है अजी क्या कहा आपने मेरे भाई के बारे में जरा अपनी आखों का इलाज करवाओ ये मेरा नहीं आपके भाई साहब पधारे हैं बड़े आए अरे पागा लौरत वो शहत से बहुत सारी सोने की गिन्निया लाया है ताकि यहां मेरे पास समाल कर रख सके क्या कह रही हूं जी तो ऐसा बोलू ना कि लक्षमी जी पधारी है मैं अभी आई लक्षमी जी फिर वो दर्वाजा खोलती है तो रमेश दरा हुआ खड़ा हुता है अरे भीया आपका गाऊ तो बहुत डरावना है यहां आते ही ऐसा स्वागत होता है क्या पर हुआ क्या इतने घबराए हुए क्यों हो क्या बताओ भीया यहां भूतों का वास है क्या मैं तो घर की और ही आ रहा था लेकिन जिस रास्ते से आ रहा था वहाँ पर एक बड़ा सा घर था और जैसे ही मैं उसके आगे से निकलने लगा वहाँ मुझे चुडल दिखाई दी वो मुझे बुलाने लगी क्या कह रहे हो भाई तो मैं वहाँ से नहीं आना चाहिए था वहाँ से जो भी निकलता है वो गायब हो जाता है नही नहीं भाईया मैं वहाँ रुका ही नहीं जैसे ही चुडल दिखी मैं तो वहाँ से 9211 हो लिया अब सब ठीक है तुम घबराओ नहीं हम कल ही जाकर इन गिन्यों को किसी सुरक्षित जगह पर दबा देंगे फिर अगले दिन सुभै होने पर चलिए अब इन सारी सोने की गिन्यों को सही जगह ठिकाना लगा दें जहां ये सुरक्षित रहें फिर दोनों भाई उन सारी गिन्नियों को लेकर घर से निकल जाते हैं देखो भाई रास्ते में वही खंडर आएगा तुम डरना मत और चौकनने रहना जहां हमें जाना है वो रास्ता वही से होकर आता है और कोई दूसरा रास्ता नहीं है नहीं बहिया मैं नहीं जाओंगा भाई कुछ नहीं होगा अगर ऐसा कुछ हुआ भी तो मैं हूँ ना तुझे कुछ नहीं होने दूँगा फिर इतना बोलकर दोनों भाई निकल जाते हैं और जब वह खंडर आता है तो दोनों बहुत डर चाते हैं वहां बहुत अजीब अजीब सी आवाजे आने लगती है भाईया मुझे तो डर लग रहा है कान हा तुम दोना अब तुम दोनों नहीं बचोगे भाईया, अब हम क्या करेंगे, ये चुडल तो हमारे सामने ही खड़ी है तुम डरू मत, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूगा, तुम मेरे पीछ आजाओ फिर चुडल महेश को अपने मुँ में निगर लेती है भाईया, नहीं, भागो यह से, नहीं तो ये चुडल मुझे भी खा जाएगी मुझे किसी की मदद लेकर आना होगा फिर वो भाग कर वापिस गाउं जाता है भाबी, भाबी, दर्वाजा खोलिए, दर्वाजा खोलिए भाबी अरे रमेश, तुम वापिस भी आ गए, तुम्हारे भाईया कहा है नहीं भाबी, बहुत बड़ी गड़बड हो गई, वो खंडहर वाली चुडल भाईया को साबुत ही निगल गई क्या, ये तुम क्या कह रहे हो, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता भाबी, मैं सच कह रहा हूँ, मेरे सामने ही वो चुडल भाईया को निगल गई, मैं किसी तरह भाग आया, ताकि मदद लेकर आ सकूँ फिर कवीता घर के अंदर जाती है, और सोचने लगती है कि अब क्या करीं, इतने में रमेश कुछ गाउवालों को भी एकठा कर लेता है फिर कवीता, रमेश और सब गाउवाले उसी खंडहर के पास जाते हैं अरी ओ चुडैल, बाहर निकल, मेरे पती को खा गई, हिम्मत है तो बाहर निकल अरे भाबी, आपको डर नहीं लगता क्या देवर जी, डर तो लगता है, लेकिन अपने पती को बचाने के लिए मुझे अपनी जान की कोई परवा नहीं है इतने मिच्चुडैल, वहाँ आ जाती है, सब गाउवाले बहुत डर जाते है आई मम्मे, माचालो, अभी तो मेरी शादी भी नहीं हुई अरे कविता बहन, आपके तो पतीत के पेट में है, आप भी अंदर चली जाओ दोनों साथ मैं खुशी खुशी अंदर रहना, मज़े करना, मैं मरना नहीं चाता बाबी जी नमस्ते, मैं जा रहा हूँ, ये तो बहुत खतरनाक दिखती है भागो रह यहां से, अपनी जान बचाओ, वेकार मेहन के चाता गए दर पोग कहींगा, चल भाग यहां से, फिर सब गाउवाले दर के मारे वहां से भाग जाते हैं अरे रुगो दर पोग गाउवालो, कहां भाग रहे हो ए चुडैल, उन्हें छोड़, इधर देख, मैं यहीं खड़ी हूँ, मैं तुझसे नहीं डरती समझी न, तुने मेरे पती को निगल लिया, मैं तुझे नहीं छोड़ूँगी अरे भवी, यह क्या कर रही हो, हाराम से बाग चित करके भी तो मामला निप्टाए जा सकता है तु वही है न, जो कल यहां से बच कर भाग गया था, उसे छोड़ पहले मुझे खा के तो दिखा जरा देवर जी, आप दूर हट जाएए, फिर रमेश एक पेड़ के पीछे छिप जाता है ए पागल औरत, तुझे भी तेरे पती के ही पास पहुँचा दूँगी हाँ हाँ, तो खाना मुझे, दर क्यों रही है फिर उस चुड़ैल को बहुत गुसा आजाता है, और वो कवीता को भी मुझे डाल कर निगल जाती है कवीता भी चुड़ैल के पेट में पहुँच जाती है अजी, आप ठीक तो है ना अरे कवीता, तुम यहां कैसे आ गई, तुम्हें यहां नहीं आना चाहिए था और कैसे नहीं आती, मेरी लक्षमी जी तो आपके ही पास थी ना हे राम, यह क्या कह रही हो, तुम्हें अभी भी गिन्नियों की पड़ी है तभी कवीता, अपने पास से हनुमान जी की मूर्ती निकालती है जो उसने छिपा कर अपने पास रखी थी हे पवन्सुत हनुमान, हे बजरंग बली हमारी रक्षा करो मैं आप पर ही विश्वास करके इस चुडैल के पेट में आ गई बस आप ही रक्षा कर सकते हो, जै बजरंग बली हाँ कवीता, यह तुमने ठीक किया, अब तो इनका ही सहरा है बजरंग बली की जै हो, पवन्सुत हनुमान की जै हो, सियापत राम चंद्र महाराज की जै हो इतना बोलते ही, हनुमान जी की मूर्थी से प्रकाश निकलने लगता है और वह मूर्थी करिता के हाथ से निकल कर बड़ी होने लगती है अरे ये मुझे क्या हो रहा है अह मर गई रे मेरे पेट में इतना दर्द क्यूं होने लगा ये दर्द बरदाश्ट नहीं होता ये भगवान मुझे बाफ कर दो जैसे जैसे मूर्थी बड़ी होने लगती है वो चुलैल भी अपना शरीर बड़ा करती जाती है और बड़ी होने लगती है, और वो इतनी बड़ी हो जाती है कि चुलैल का पेट ही फट जाता है, और ऐसे वी उसका अंथ हो जाता है, और मूर्ती फिर से छोटी होकर कवीदा के हाथों लिया जाती है।